Hello guys, welcome back to my channel. आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Dharmista official में। आज मैं आपको बताने वाली हूँ aina mahal के बारे में। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो चलो गाइस, मैं आज की वीडियो शुरू करती हूँ। aina mahal 18वीं शताब्दी का एक महल है जो दरबारगढ़ भुज गुजरात भारत में प्राण महल के बगल में स्थित है। इस महल का निर्माण कच्छ राज्य के राव लखपत जी ने 1750 के आसपास करवाया था। लखपत जी के उस्ताद शिल्पकार राम सिंह ने मालम महल को स्थानीय शैली में डिजाइन किया और इसे यूरोपियन शैली के कांच, दर्पण और टाइलों से सजाया। महल की दो मंजिलें थी। पहली मंजिल में audience hall, pleasure hall of mirrors और स्टेट अपार्टमेंट है और दूसरी मंजिल पे अटैचेबल दरबार हॉल और मैरिज हॉल है। इमारत को एक संग्रहालय में परिवर्तित कर दिया गया है जिसमें यूरोपियन संग्रह शामिल है, जिसमें घड़ियां, सामान, यात्री खिलौने, पेंटिंग और चित्र शामिल है। aina mahal का निर्माण राव लखपत जी ने लगभग 1750 में किया था। महल का मुख्य वास्तुकार और डिजाइनर राम सिंह मालम थे, जो 18 साल तक यूरोप में रहे और इसमें महारत हासिल की। कई यूरोपियन शिल्प और वास्तुकला कौशल निर्माण की लागत 80 लाख कोरी या लगभग 20 लाख कोरी थी। उस अवधि में राज्य के राजस्व के 3 वर्षों के बराबर। 1830 में अंग्रेज की श्रीमती पोस्टनास ने महल का दौरा किया और अपने स्मरण कक्ष में अपने छापों को नोट किया। उसने बड़ी मोमबत्तियों से रोशन एक कमरे में विभिन्न प्रकार के आभूषण के अलंकरण पर टिप्पणी की, जहां उसे जेली के गिलास और पुराने फूलदानों के बीच एक साथ बजने वाली 6 संगीतमयी घड़ियां मिली। 1977 में महल को एक संग्रहालय में बदल दिया गया था। 2001 गुजरात भूकंप में इसे क्षतिग्रस्त कर दिया था और इमारत के हिस्से को बहाल कर दिया गया था और अब aina mahal में ट्रस्ट संग्रहालय है। aina mahal प्राण महल के पास स्थित है। यह 2 मंजिल हवेली है जिसका निर्माण पत्थरों से किया गया है। पत्थर की नक्काशी और लकड़ी की नक्काशी से सजाया गया है। बाहरी सफेदी की जाते इसे स्थानीय शैली में डिजाइन किया गया था और यूरोपीय शैली में सजाया गया था। महल के फर्श पर नीले डेफ्टरवेयर टाइलों के साथ बिछाए गए हैं और संगमरमर की दीवारों को दर्पणों से सजाया गया है जो सोने के फ्रेम में अलग किए गए हैं। दीवारों को सज्जित अलमारियों से भी सजाया गया है जिन पर कांच के बने पदार्थ और मिट्टी के पात्र प्रदर्शित किए गए थे। फेंडल बेरा और विनिशियर ग्लास की छाया वाले झूमर लटकाकर कमरे में रोशन किए गए थे। स्तंभों और छतों को सोने की ढलाई और अन्य अलंकरणों से सजाया गया है और स्तंभों और दीवारों के बीच के स्थान त्रिकोणीय दर्पण डिब्बों से भरे हुए हैं। अगर आप भुज में कभी आओ तो aina mahal देखने के लिए जरूर से जाना। तो गाइस, आज के लिए बस इतने ही। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में जो घंटे बटन है उसको दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you for watching, bye.